उम्र 14 से 25 साल, ये वो उम्र होती जब इंसान की जो एनर्जी होती वो पीक पर होती है इस एज में हम जो चाहें वो कर सकते हैं, जो चाहें वो बन सकते हैं लेकिन कुछ गल्तियों की वैसे हम थोड़े से पीछे रह जाते हैं हम हमारे हाइस से पोटेंशल तक नहीं पहुच पाते हैं आज मैं आपको उच्छी गल्तिया बताऊंगा जिन करने से आप बस सकते हो जिसकी वैसे हजारों लाखों लोगों का भविश्ची बरबाद हुआ है आप इन्हें करने से बस सकते हो और एक महान इंसान बनने की और आगे कदम पढ़ा सकते हो पहली गल्ति Not following your dreams Scientist ने एक बार सर्वे किया जिसमें उन्होंने 40 साल की उमर वाले 60 लोगों से पूछा कि पास्ट किसी कौन सी घटनाएं है जिनका पश्टावा आपको अभी तक होता है तो उन 60 में से 45 लोगों ने बताया कि उन्हें सबस्यादा पश्टावा ये होता है कि उन्होंने वो काम किये ही नहीं जो वो करना चाहते थे उन्हें उन कामों का बश्टावा नहीं है जो कि उन्होंने गलत किये उन्हें उन कामों का बश्टावा है जो कि उन्होंने कभी किये ही नहीं आपने वो कहानी तो सुनी होगी जहांपर दो भाई होते हैं पांस साल का और एक बारा साल का दोनों खेलते खेलते एक बार जंगल में चल जाते हैं और जो बड़ा वाला भाय होता है वो गलती से कुवे में गिर जाता है और गिरने के बाद वो अंदर चिल्दाने लगता है क्योंकि उसे तेरना नहीं आता तो छोटा भाई जो होता है व फाइनली उस बारा साल वाले बच्चे को अपने बड़े भाई को कुएं से बाहर निकाल लिया और जब वो दोनों गाउं गए और ये सब घारोलों को बताया तो हाँ पर किसी ने भी उनकी बात का यकीने नहीं किया क्योंकि एक 5 साल का बच्चा 12 साल की बच्चे को किया से खीन सकता है लेकिन उस गाउंका जो सबसे समझदार आत्मी था वो उनकी बात को मान लेता है सभी लोग उस समझदार वेक्ती से कुश्टे हैं कि आखिर उस बच्चे में इतनी शक्ती आई कहां से तब वो बिताता है कि बच्चे ऐसा सिर्फ इस लिए कर पाया क्योंकि वहाँ पर दूड़ दूड़ तक कोई नहीं था उस बच्चे को ये कहने वाला कि तू ये नहीं कर सकता और यहां तक कि वो खुद भी नहीं था क्योंकि उस अपने भाई को बचाना था आपको अपने आपसे एक सवाल करना है कि अगर उस बच्चे की तरह दूर दूर तक कोई भी मुझे जज़ करने वाला नहीं हो तो मैं क्या कर सकता था अगर आज की देट में मुझे कोई भी जज़ नहीं कर रहा है तो वो क्या क्या काम है जो कि मैं कर सकता हूँ और हजारों लाखों लोग ये गलती करते हैं, अपने ड्रेम्स को फोलो इनी करते हैं सिर्फ इसलिए क्योंकि उन्हें जच करने वाले बहुत होते हैं इस गलती को करने से बजें और अपने सपने पर आज ही काम करें नंबर टूसटेंग अप अगेंस्ट बुलिज स्कूल और कॉलेजिस में से बहुत सारे गेंग्स होते हैं जो की खुद को ताकत और बताने के लिए उनसे कमज़ोर बच्चों को मारते हैं उनका मजाग बनाते हैं उनकी इंसल्ट करते हैं और कई बार स्टूडेंट सिफ इनी चीज़ों में फसकर रहे जाता है स्टूडेंट लाइफ जब हम अपने करियर के बारे में बहुत कुछ सोच सकते हैं नईने एक्टिविटिस के तुरू हम अपना टेलेंट पता कर सकते हैं अपने टेलेंट को और ज़्यादा निखार सकते हैं लेकिन अगर इनसान इनी चीज़ों मूल जा रहेगा तो केसे आगे बढ़ेगा और इसा नहीं कि बॉलिंग सिर्फ इसकूल या कोलेजिस में ही होती है आपकी इंसल्ट करने वाले आपको पुरी जिन्दगी भर मिलते रहेंगे वो चाए आपको ओफिस हो, महला हो, कहीं पर भी हो आपको कहीं ने कहीं लोग मिल ही जाएंगे लेकिन ये आपके हाथ में है कि आप इनका सामना कैसे करते हो याद रखें लोग सिफ उन्ही को परिशन करते हैं जिनको वो खुद से जादा कमजोर समझते हैं तो अपनी इमेज सबसे अलग बनाओ, खुद को स्ट्रोंग बनाओ आप जैसी अपनी इमेज बनाओ के लोग सामने लोग आपको वेसे ही ट्रेट करेंगे तो अपनी इमेज वो थोरी स्ट्रोंग बनाओ, ताकि कोई भी आपकी इंसल्ट करने इस पिले दस पार सोचे इंसल्ट के साथ में डिल कैसे की जाती है, वो आपको स्वामी विवे का नंजे से सीखना चाहिए स्वामी जी एक पार केफे में खाना खाने के लिए जाते हैं, और वो उसी टेवल पर बेट जाते हैं, जहां पर उनके प्रोफेसर बैठे हुए होते हैं तो प्रोफेसर स्वामी जी की इंसल्ट करने के लिए उनको सुवर कहते हैं और कहते हैं कि सुवर और बदक साथ में खाना नहीं काते हैं और तभी स्वामी जी कहते हैं कि आप जब बोलोगे में उड़कर चला जाओंगा स्वामी जैनी यहाँ पर खुद को बदग बना दिया उनको सुवर बना दिया बिना उनको सुवर कहे आपको भी ऐसे ही अपनी इंसल्ट का सामना करना सीखना होगा और हो साके तो अपनी इमेज ऐसी बनाओ कि कोई आपका मजाग ही न बनाओ और अगर थोड़ा बहुत हसी मजाग दोस्तों में चल भी रहा है तो इट्स ओके उसे हसी मजाग में ही ले जादा सिरेसली ना ले लेकिन अगर कोई बार बार आपकी इंसल्ट कर रहा है तो फिर वहाँ पर कुछ करने की ज़रूत है वहाँ पर पीछे मत अटो बलकि उनका सामना करो और अपनी जो इमेज है वो थोड़ी स्टॉंग बनाओ यूटूब पर अभी आप ये वीडियो देख रहे हो और यूटूब खुद गूगल का प्रोड़क्ट है और फेस्बुक जिसको आप सब जानते हो जिसकी इंडिया में 416 मिलियन यूजर से पर कौन जानता है इस कंपनी को ये है याहो गूगल की तरह ये एक सर्च इंजन ने साल 1999 में गूगल ने याहो का एक उफर दिया था कि वो गूगल को 1 मिलियन डॉलर में खरीद ले लेकिन याहो ने उस टाइम मना कर दिया सन 2004 में गूगल ने फिर से याहो को उफर दिया कि वो गूगल को 4 मिलियन डॉलर में खरीद ले लेकिन याहो ने 3 billion dollar का counter offer दिया और वो deal भी cancel हो गई इसके बाद साल 2006 में याहो के पास एक और opportunity आई थी कि वो Facebook को 1 billion dollar में खरीद ले लेकिन याहो ने अपनी bid कम करके 8.500 million dollar कर दी और वो deal भी cancel हो गई याहो अगर इन opportunity को miss नहीं करता तो आज वो 1 trillion dollar companies का owner होता और इतने सारे मोके गवाने के बाद में याहो को खुद अपनी company साल 2017 में 5 million dollar में बेशनी पड़ी आपने कई साल लोगों को एक हैते हो सुना होगा कि मैं करना तो बहुत कुछ चाता हूँ बस कोई एक मोका मिल जाए हम सभी की life में कई सारे opportunities आती है लेकिन जाता लोग के साथ में एक problem होती है कि वो इन मोकों को पहचान ही नहीं पाते और कई बार पहचान भी लेते हैं और हाथ से जाना देते हैं सिर्फ इसलिए वो सोचते हैं कि कुछ और करेंगे वो अपने comfort zone में अटक कर रहे जाते हैं और कुछ नहीं कर पाते हैं और जो इनसान आज की देट में ये कह रहा है कि मेरे पास opportunities नहीं है तो उसे जिंदगी में कितने ही मोके मिल जाए वो हमेशा यहीं कहेगा क्योंकि जितनी opportunities हमारी generation के पास में है उतनी शायद ही किसी generation में रही होगी हम घर बैटे ओनलाइन अपना business खोल सकते हैं अपना YouTube चैनल स्टार्ट कर सकते हैं freelancing work करके काफिया चारने कर सकते हैं मैं आपको मेरा example देता हूँ जब मेल लेंट क्लास में था तब मुझे YouTube एक बहुत ही बड़ी opportunity दिख रही थी और मैंने तुरंत इस opportunity का फायदा उठा लिया और आज result आप देख सकते हूँ तो अगर आपको भी मेरी तरह कोई opportunity दिखती है तो उसे हास से जाने मत दोबल कि उसका फायदा उठाओ क्योंकि आपको नहीं पता की कौन सा मुका आपकी जिन्दगी पदल सकता है आप एक बार इस विजुल को देखिए प्राइम येर्स यानि 18 से 25 साल तक का समय यह हमारी लाइफ का वो टाइम होता है जब हमार पास में टाइम और एनरजी की कोई कभी नहीं रहती आप इंडिपेंडेंट होते हो आपके पास इतने responsibilities भी नहीं होती है और नहीं आपको किसी बात का इतना stress होता है लेकिन जातर लोग इस एज में अपने टाइम को एनरजी को पार्टी करने में गेम सकलने में और साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-9,9 गंटे सोचल मीडिया पर वेस्ट कर देते है जबकि इस energy और time का use करके ओपनी जिंदगी में इतना कुछ कर सकते हैं जिसका उनको खुद भी अंदजा नहीं है आप ही की एज में आप से भी भूरी कंडिशन से निकल करके लोगों ने वेसा एसा काम कर दिया जिसका आप सोच डख नहीं सकते और आपके पास में सब कुछ है लेकिन फिर भी आप हाथ पर हाथ धरे बेठे हुए हो और अपनी जिन्दगी को अपने प्राइम एर्स को वेस्ट कर रहे हो यह जो एज आपको मिली है इसमें कुछ करो अपनी इनरजी और टाइम का सही से यूज़ करो रिस्क लो जिन्दगी में एक रोमांच होना चाहिए बोरिंग जिन्दगी हमें नहीं जीनी है यह पार्ट आपकी जिन्दगी का सबसे इंपोर्टेंट पार्ट है और अगर आप इसे ही बरबाद कर दोगे तो समझे जिन्दगी बरबाद हो जाएगी पांचवी गलती अपने आपको दूसरों से कमजोर समझना जब जब हम अपने से ताकत वर इंसान ज़्यादा नोलेज़ेबल टैलेंटेड इंसान को देखते हैं तो हम ये सोच लेते हैं कि दूसरे हमसे ज़्यादा बहतर हैं लेकिन इसी के साथ साथ हम ये भी मान लेते हैं कि हम उनसे बद्तर हैं अगर वो हमसे ज़्यादा योग्य है तो हम ये मान लेते हैं कि हम उनसे कम योग्य हैं आप पुरी दूनिया घूम लो हर इंसान में आपको कुछ ने कुछ इसा जरूर मिलेगा जो कि उसमें आपसे अच्छा होगा और हर इंसान में ऐसा भी होगा जो उसमें आपसे भूरा होगा आपको हर चीज में अच्छा बनने की ज़रूत नहीं है और आप बन भी नहीं सकते आपको ये देखना है कि कौन सी सी चीज है जिसमें अगर मच्चा हो जाता हूँ तो मेरे लिए बहुत फाइदा है मेरी जिंदगी में एक बहुत बड़ा परिवर्ड दनाएगा यह करने के बाद में तो उससे एक पर्टिकुलर चीज में अच्छे बने आमिर खान एक्टिंग में इतने अच्छे हैं कि सभी करद्यान सिर्फ वहीं पढ़ जाता है लेगिन कोई इस बात की परवाब नहीं करता कि वो सिर्फ 11th क्लास नकी पढ़े तो आपके अंदर infinite energy और possibilities से और कुछ न कुछ चीजों में आप बहुत ही अच्छे होंगे और साथी साथ कुछ न कुछ चीजों में आप थोड़े कमजोर होंगे तो इन थोड़ी वो चीजों की वाज़े से खुद को कमजोर न माने कमजोर आप नहीं बलकि आपकी सोचे और जैसा कि मैंने कहा कि किसी एक चीज में इतना improve हो जाओ, इतना grow कर जाओ कि आपकी बाकी सारी चीजें नजर अंदाज हो जाए और आपकी पेचान सिर्फ उसे एक particular काम से की जाए और बाकी सारी गलतिया और बाकी सारी कम्या उसकी वज़े से छुक जाए ये थी वो पांच गलतियां, छटी जो गलती है वो मैं आप से जाना जाता हूँ कि क्या है जो कि आप कर रहे हैं वो या फिर आपके आसपास में कोई कर रहा है या फिर आपने करके उसे सुधार लिया है, मैं आप सब से जाना चाता हूँ